गीता में प्यार के बारे में क्या लिखा है? मैं सभी प्राणियों के लिए एक समान हूं और मेरा प्रेम सदैव एक समान है। परंतु जो भक्ति से मेरी आराधना करते हैं, वे मुझमें हैं और मैं उनमें हूं। गीता में Shri Krishna ने कहा है, प्रेम का अर्थ किसी को पाना नहीं, किंतु उसमें खो जाना है। Shri Krishna कहते हैं कि हमें प्रेम में त्याग करना पड़ता है। प्रेम वो नहीं है जिसे छीन कर या मांग कर लिया जाए, बल्कि प्रेम वही है जहां त्याग है। Shri Krishna कहते हैं कि किसी भी व्यक्ति से ज्यादा लगाव हानिकारक बन जाता है। प्रेम किसी दूसरे व्यक्ति के प्रति गहन, गहरा स्नेह है। प्यार का मतलब किसी के प्रति इस गहन स्नेह को महसूस करना भी है। प्रेम का तात्पर्य किसी चीज के प्रति प्रबल पसंद या किसी चीज को बहुत अधिक पसंद करना भी हो सकता है। क्रिया और संज्ञा दोनों के रूप में प्रेम के कई अन्य अर्थ हैं। बिना किसी शर्त के प्यार करना, बिना इरादे के बात करना, बिना वजह देना, बिना उम्मीद के परवाह करना, यही सच्चे प्यार की भावना है। हिंदू पौराणिक कथाओं में भगवान कृष्ण का सच्चा प्यार राधा है। राधा एक शुद्ध और मासूम आत्मा है जो कृष्ण से पूरे दिल से प्यार करती है। रुक्मिणी भी एक खूबसूरत आत्मा है, लेकिन उनका कृष्ण के साथ एक जटिल रिश्ता है क्योंकि वह उनसे प्यार करती हैं, लेकिन उन्हें अपना भाई भी मानती हैं। गीता में लिखा है, किसी के बुरे वक्त में कभी मत हंसना, क्योंकि ये बुरा वक्त चेहरे याद रखता है। जिससे प्रेम करते हो उसे समझने की कोशिश करो, परखने की नहीं। Shri Krishna कहते हैं, सबसे अधिक क्रोध उन लोगों को आता है जो मन की पीड़ा को स्पष्ट रूप से कह नहीं पाते। गीता के अनुसार सच्चे प्यार का मतलब पाना नहीं, बल्कि देना होता है। जिसमें पाने की इच्छा जुड़ जाती है उसे सच्चा प्यार नहीं कहते हैं। जिससे प्यार किया जाए उसके जीवन के सारे दुखों को दूर करने की कोशिश की जाए। उसके जीवन में आने वाली विपत्ति को उसके सामने आने से पहले ही खत्म करने की कोशिश की जाए।